आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, हम पढ़ रहे थे हमारी पाठ्यपुस्तक बाल महाभारत कथा का पाठ नंबर 28, जिसका शीर्षक था पांडवों और कौरवों के सेनापति। दोस्तों, इस पाठ के पिछले भाग में हमने जाना कि पांडवों के सेनापति धृष्टद्युम्न और कौरवों की तरफ से सेनापति भीष्म पितामह बनेंगे। फिर हमने जाना कि युद्ध में जब भीष्म जीवित रहेंगे तब तक कर्ण युद्ध के युद्ध मैदान में नहीं आएगा। फिर हमने आगे जाना कि इस युद्ध में बलराम और रुक्मी राजा नहीं शामिल होंगे। पढ़ते हैं इस पाठ के भाग दो को, जानेंगे कि आगे क्या हुआ। युद्ध के समय सारे भारतवर्ष में दो ही राजा युद्ध में सम्मिलित नहीं हुए और तटस्थ रहे। यहाँ बताया गया है कि महाभारत के युद्ध के समय पूरे भारत देश में से सिर्फ दो ही राजा ऐसे थे जो महाभारत के युद्ध में शामिल नहीं हुए थे, ना ही वह किसी की तरफ थे। एक बलराम और दूसरे भोजकट के राजा रुक्मी। एक तो बलराम थे और एक थे भोजकट के राजा रुक्मी। रुक्मी की छोटी बहन रुक्मिणी श्री कृष्ण की पत्नी थी। अब राजा रुक्मी की जो बहन थी रुक्मिणी, उनका विवाह श्री कृष्ण से हुआ था। अब रुक्मी रुक्मी जो राजा है वह युद्ध में शामिल क्यों नहीं हुए थे, आइए जानें। कुरुक्षेत्र में होने वाले युद्ध के समाचार सुनकर रुक्मी एक अक्षौहिणी सेना लेकर युद्ध में सम्मिलित होने को गया। अब जैसे ही रुक्मी को यह पता चला कि कुरुक्षेत्र का युद्ध होने वाला है तो रुक्मी अपनी एक अक्षौहिणी सेना यानी एक बड़ी सेना लेकर युद्ध में शामिल होने के लिए गया। उसने सोचा कि यह अवसर वासुदेव की मित्रता प्राप्त कर लेने के लिए ठीक होगा। वह ऐसा समझता है कि वासुदेव की मित्रता को प्राप्त करने के लिए यह अवसर बिल्कुल ठीक होगा कि मैं युद्ध में अपनी सेना लेकर जाऊं। वासुदेव अर्थात श्री कृष्ण की मित्रता। इसलिए वह पांडवों के पास पहुंचा और अर्जुन से बोला। अब जो रुक्मी राजा है वह पांडवों के पास जाता है और अर्जुन से बोलता है कि पांडुपुत्र, आपकी सेना से शत्रु सेना कुछ अधिक मालूम होती है, इसी कारण मैं आपकी सहायता करने आया हूँ। वह कहता है पांडुपुत्र से कि अर्जुन से बोलता है रुक्मी की दुर्योधन की जो सेना है वह पांडवों की सेना से कुछ अधिक मालूम होती है, इसी कारण मैं आपकी सहायता करने आया हूँ, इसी कारण मैं अपनी सेना तुम्हारे पास लेकर आया हूँ। क्या अर्जुन जो है रुक्मी को शामिल कर लेंगे, आइए जाने। यह सुनकर अर्जुन हंसते हुए रुक्मी से बोला। अब अर्जुन जो है बातें सुनता है रुक्मी की और उससे बोलता है कि हंसते हुए, राजन आप बिना शर्त के सहायता करना चाहते हैं तो आपका स्वागत है, नहीं तो आपकी जैसी इच्छा। वह कहता है अर्जुन रुक्मी से हंसते हुए कि यदि आप हमारी सहायता करना चाहते हैं तो बिना शर्त के कीजिए, यदि बिना शर्त के आप हमारी सहायता करेंगे तो आपका स्वागत है हमारी सेना में, नहीं तो आपकी जैसी इच्छा।
यह सुनकर रुक्मी बड़ा क्रोध हुआ और अपनी सेना लेकर दुर्योधन के पास चला गया। अब रुक्मी जो है अर्जुन की बातों से बहुत गुस्सा होता है और अपनी सेना को लेकर दुर्योधन के पास चला जाता है। यानी अब वह पांडवों के साथ, पांडवों के लिए युद्ध नहीं लड़ेगा। अब क्या दुर्योधन जो है रुक्मी को शामिल करेगा अपनी सेना में? आइए पढ़े। रुक्मी ने दुर्योधन से कहा, पांडवों से अपमानित होकर रुक्मी जो है दुर्योधन के पास जाता है और दुर्योधन से कहता है कि पांडव मेरी मदद नहीं चाहते हैं, इस कारण मैं आपकी सहायता हेतु आया हूँ। दुर्योधन से वह कहता है रुक्मी की, पांडव जो है वह मेरी मदद नहीं चाहते हैं, इस कारण इस कारण मैं जो है अपनी सेना लेकर आया हूँ ताकि आपकी सहायता मैं कर सकूँ। दुर्योधन से कहता है कि मैं आपकी सहायता करने आया हूँ। क्या दुर्योधन रुक्मी की सहायता प्राप्त करेगा? आइए पढ़े। पांडवों ने जिसकी सहायता स्वीकार नहीं की, हमें उसकी सहायता स्वीकार करने की जरूरत नहीं है। वह कहता है दुर्योधन की जिस जिसकी सहायता पांडवों ने स्वीकार नहीं की, उसकी सहायता हम भी स्वीकार नहीं करेंगे। यह कहकर दुर्योधन ने भी रुक्मी की सहायता ठुकरा दी। यानी जो रुक्मी है उसका दुर्योधन अपमान करता है और उसकी सहायता को ठुकरा देता है। बेचारा रुक्मी दोनों तरफ से अपमानित होकर भोजकट वापस लौट गया। अब जो रुक्मी है वह अपमानित होकर भोजकट वापस लौट जाता है। इसी कारण जो है बलराम और जो रुक्मी है वह इस युद्ध में शामिल नहीं हो पाए थे। रुक्मी कर्तव्य से प्रेरित होकर नहीं, बल्कि अपनी प्रतिष्ठा बढ़ाने के उद्देश्य से कुरुक्षेत्र गया और अपमानित हुआ। अब रुक्मी जो है वह अपने कर्तव्य को निभाने के लिए युद्ध में शामिल नहीं होने गया था, वह तो अपने मान सम्मान को बढ़ाने के उद्देश्य से कुरुक्षेत्र में गया था ताकि वह अपनी सेना को उस क्षेत्र में लेकर जाए, युद्ध क्षेत्र में, और वासुदेव खुश हो हो सके और उसकी प्रतिष्ठा बढ़े। लेकिन हुआ उल्टा, उसकी सेना को किसी ने भी शामिल नहीं किया और अपमानित होकर जो रुक्मी राजा है वह भोजकट यानी अपने राज्य वापस आ जाता है। इसी कारण बताया गया है कि युद्ध क्षेत्र में सिर्फ दो ही राजा ऐसे थे जो युद्ध में शामिल नहीं हुए, एक थे बलराम और दूसरे थे रुक्मी। आगे पढ़ते हैं। कुरुक्षेत्र के मैदान में दोनों तरफ की सेनाएँ लड़ने को तैयार खड़ी थी। अब युद्ध की तैयारियाँ पूरी हो चुकी थी। कुरुक्षेत्र का मैदान चुना जा चुका था लड़ने के लिए। दोनों ओर सेना तैयार होकर एक दूसरे की तरफ देख रही थी कि ताकि शुद्ध का शंख, युद्ध का शंख बजे और हम लड़ाई शुरू कर दें। उन दिनों की रीति के अनुसार दोनों पक्षों के वीरों ने युद्ध नीति पर चलने की प्रतिज्ञा ली। अब युद्ध से पहले एक नीति की जाती है, एक रीति होती है कि युद्ध नीति के अनुसार ही युद्ध किया जाएगा। युद्ध नीति से जो अटके युद्ध करेगा वह युद्ध से हारा माना जाएगा।
कौरवों की सेना की व्यूह रचना देखकर युधिष्ठिर ने अर्जुन को आज्ञा दी। कौरवों की सेना को जब युधिष्ठिर ने देखा, उनकी प्लानिंग देखी तो युधिष्ठिर जो है अर्जुन से कहते हैं कि, अर्जुन को आज्ञा देते हुए वे कहते हैं कि एक जगह सब वीरों को इकट्ठा रहकर लड़ना होगा। वे कहते हैं कि एक जगह सभी वीरों को इकट्ठा कर लो और उन्हें लड़ना होगा। अतः सेना को सूची मुख यानी सुई की नोक के समान व्यूह में सज्जित कर दो, यानी सेना को सुई की नोक के समान जो आगे से पैनी होती है और पीछे थोड़ी मोटी सी होती है, यानी इस रूप में सुई की नोक के समान जो सेना है उसको तैयार कर दो। इस प्रकार दोनों पक्षों की सेनाएँ, सेनाओं की व्यूह रचना हो गई। इस प्रकार जो है दोनों पक्षों की जो सेनाएँ होते हैं वह तैयार हो जाती है कौरवों और पांडवों की। अर्जुन ने युद्ध के लिए तैयार हुए वीरों को देखा तो उसके मन में शंका हुई कि हम यह क्या करने जा रहे हैं। जब अर्जुन ने युद्ध के लिए तैयार हुए वीरों को देखा और उसके मन में यह संदेह हुआ कि हम करने क्या जा रहे हैं, हम यह लड़ाई करेंगे। उसने अपनी यह शंका श्री कृष्ण को प्रकट की। तब अर्जुन के इस भ्रम को दूर करने के लिए श्री कृष्ण ने कुरुक्षेत्र में जिस कर्म योग का उपदेश दिया वह तो विश्वविख्यात है। अब अर्जुन के मन में शंकाएँ उत्पन्न हो जाती है कि मैं अपने बड़ों के खिलाफ युद्ध लड़ूँगा, भीष्म पितामह के खिलाफ युद्ध लड़ूँगा जो मेरे से बड़े हैं, पूजनीय है, मैं अपने भाइयों के खिलाफ युद्ध लड़ूँगा। यानी इस तरह का संदेह जो है वह अर्जुन के मन में आ जाता है और इस संदेह को दूर करने के लिए जो अर्जुन है वह श्री कृष्ण के पास जाता है, जहाँ पर श्री कृष्ण जो है गीता का पाठ हमें सुनाते हैं, अर्जुन को सुनाते हैं और विश्व विख्यात जो है वह भगवत गीता मानी जाती है पूरे विश्व में, यानी प्रसिद्ध है हमारी भगवत गीता। भगवत गीता का पाठ जो है वह युद्ध क्षेत्र में अर्जुन को सुनाया गया, जिसमें कर्म योग का बताया गया है कि धर्म के लिए कुछ भी किया जा सकता है, यानी धर्म की हानि होगी तो उसमें आपको यह नहीं देखना है कि हम गलत क्या कर रहे हैं, धर्म के मार्ग पर हमें चलना है। गीता के पाठ में श्री कृष्ण ने अर्जुन को यह बताया है। सब लोग इसी की राह देख रहे थे कि कब युद्ध शुरू हो। अब सब लोग यही सोच रहे थे कि कब कब युद्ध शुरू हो और हम युद्ध करें। पर एकाएक पांडव सेना के बीच में हलचल मच गई। पर अचानक क्या हुआ? पांडव सेना के बीच में हलचल मच जाती है। अब हलचल क्यों मची, आइए जाने। देखते क्या है कि युधिष्ठिर ने अचानक अपना कवच और धनुष बाण उतारकर रथ पर रख दिया और रथ से उतरकर हाथ जोड़े कौरव सेना की हथियारबंद पंक्तियों को चीरते हुए भीष्म की ओर पैदल जा रहे हैं। अब होता क्या है कि युधिष्ठिर जो है अचानक अपने कवच को और अपने धनुष को उतारकर रथ पर रख देता है और रथ से उतरकर कौरव की सेना के अंदर जाने लगता है, जहाँ पर भीष्म पितामह होते हैं। अब भीष्म पितामह की ओर वह बड़ा चला चला जा रहा है पैदल और बिना हथियार के। वह ऐसा क्यों कर रहा है, आइए पढ़े। बिना सूचना दिए उनको इस प्रकार जाते देखकर दोनों ही पक्ष वाले अचंभे में पड़ गए। अब इस प्रकार जो युधिष्ठिर है वह जा रहे थे तो दोनों पक्ष के जो सेना है, सेनापति है और सभी लोग हैं, वह अचंभित हो जाते हैं, आश्चर्य में पड़ जाते हैं कि युधिष्ठिर करने क्या जा रहे हैं। अर्जुन तुरंत रथ से कूद पड़ा और युधिष्ठिर के पीछे कौरव सेना में घुस गया। अब अर्जुन जो है युधिष्ठिर को देखकर खुद भी कूद पड़ता है और युधिष्ठिर के पीछे जाने लगता है। दूसरे पांडव और श्री कृष्ण भी उनके साथ ही हो लिए, यानी सभी पांडव जो है वह युधिष्ठिर के पीछे हो जाते हैं और श्री कृष्ण जो है वह भी युधिष्ठिर के पीछे चलने लग जाते हैं। अब ऐसा वह क्यों कर रहे हैं, आइए पढ़ें। इतने में श्री कृष्ण बोले, युधिष्ठिर को ऐसे जाते हुए देखकर श्री कृष्ण बोलते हैं कि अर्जुन, मैं समझ गया हूँ कि महाराज युधिष्ठिर की इच्छा क्या है। बिना बड़ों की आज्ञा लिए युद्ध करना अनुचित माना जाता है। धर्मराज का उद्देश्य अच्छा ही है। यानी श्री कृष्ण जो है सारा हाल बताते हैं कि युधिष्ठिर ऐसा क्यों कर रहे हैं। युधिष्ठिर की यह इच्छा है कि युद्ध करने से पहले बड़ों की आज्ञा मान ली जाए और युद्ध करने पर, युद्ध करने से पहले यदि बड़ों की आज्ञा नहीं ली, नहीं ली गई तो यह गलत माना जाएगा। यहाँ अनुचित का अर्थ होता है गलत। धर्मराज का यानी युधिष्ठिर का जो उद्देश्य है अर्जुन, यह बहुत अच्छा है। शत्रु सेना के हथियारबंद वीरों की कतार को चीरते हुए युधिष्ठिर सीधे पितामह भीष्म के पास पहुँचे और झुककर उनके चरण छुए। अब शत्रु सेना यानी दुश्मन की सेना के हथियार लिए हुए वीरों की पंक्तियों को चीरते हुए युधिष्ठिर सीधे कहाँ जाते हैं? भीष्म पितामह के पास, और उन्हें झुक, उनके सामने झुकते हैं और उनके पैर छूते हैं। फिर बोले, फिर पैर छूते हुए वह भीष्म पितामह से युधिष्ठिर बोलते हैं कि पितामह, हमने आपके साथ लड़ने का दुस्साहस कर ही लिया, कृपया हमें युद्ध की अनुमति दीजिए और आशीर्वाद भी कि हम युद्ध में विजय प्राप्त करें। पितामह भीष्म से युधिष्ठिर कहते हैं कि हमने आपके साथ युद्ध करने का पाप कर ही लिया। यहाँ दुस्साहस का अर्थ होता है पाप। कृपया हमें युद्ध करने की आज्ञा दीजिए, परमिशन दीजिए और हमें यह आशीर्वाद भी दीजिए कि हम युद्ध में जीत हासिल कर सके। अब भीष्म पितामह क्या बोलते हैं, आइए पढ़े। भीष्म पितामह बोले युधिष्ठिर से कि बेटा युधिष्ठिर, मुझे तुमसे यही आशा थी। मैं स्वतंत्र नहीं हूँ, विवश होकर मुझे तुम्हारे विपक्ष में रहना पड़ रहा है। वह कहते हैं कि मैं आज़ाद नहीं हूँ, मैं विवश होकर तुम्हारे खिलाफ युद्ध में लड़ना पड़ रहा है। फिर भी मेरी यही कामना है कि रण में विजय तुम्हारी हो। वह कहते हैं कि मेरी यही कामना है, यही आशीर्वाद है तुम्हारे लिए कि युद्ध में तुम्हारी ही जय हो, जीत हो। रण का अर्थ होता है युद्ध। भीष्म की आज्ञा और आशीर्वाद प्राप्त कर लेने के बाद युधिष्ठिर आचार्य द्रोण के पास गए और परिक्रमा करके उनको दंडवत किया। अब भीष्म की आज्ञा लेकर, उनका आशीर्वाद लेकर युधिष्ठिर जो है आचार्य द्रोणाचार्य के पास जाते हैं, उनकी परिक्रमा करते हैं और उनको दंडवत प्रणाम करते हैं। आचार्य ने आशीर्वाद देते हुए कहा, अब गुरु द्रोणाचार्य आशीर्वाद देते हैं युधिष्ठिर को और कहते हैं उनसे कि मैं भी कौरवों के अधीन हूँ, उनका साथ देने को विवश हूँ, फिर भी मेरी यही कामना है कि जीत तुम्हारी ही हो। अब भीष्म पितामह जो आशीर्वाद देते हैं वही आशीर्वाद गुरु द्रोणाचार्य देते हैं और वह कहते हैं कि मैं भी तुम्हारे खिलाफ युद्ध करना नहीं चाहता हूँ, लेकिन मैं गुलाम हूँ कौरवों का, इसलिए मुझे तुम्हारे खिलाफ लड़ना पड़ रहा है, मैं लाचार हूँ, फिर भी मैं यही चाहता हूँ कि युधिष्ठिर जीत तुम्हारी ही हो। आचार्य द्रोण से आशीष लेकर धर्मराज ने आचार्य कृप एवं मद्रराज शल्य के पास जाकर उनके भी आशीर्वाद प्राप्त किए और सेना में लौट आए। आचार्य द्रोण से आशीर्वाद लेकर धर्मराज जो है आचार्य कृपाचार्य और मद्रराज, मद्र के राजा जो है वह शल्य के, शल्य उनके पास युधिष्ठिर जाते हैं और उनसे भी आशीर्वाद लेकर अपनी सेना में वापस आ जाते हैं। यानी सभी बड़े लोगों का युधिष्ठिर आशीर्वाद लेते हैं। युद्ध शुरू, यानी महाभारत का युद्ध यहाँ पर शुरू हो चुका है। तो पहले बड़े योद्धाओं में द्वंद्व होने लगा। तो पहले जितने भी बड़े योद्धा थे उन्होंने द्वंद्व यानी लड़ाई होने लगी। बराबर की ताकत वाले एक ही जैसे हथियार लेकर दो दो की जोड़ी में लड़ने लगे। अब जिन्होंने बराबर की ताकत रखते थे वह लोग आपस में लड़ने लगे एक एक करके। अर्जुन के साथ भीष्म, सात्यकी के साथ कृतवर्मा और अभिमन्यु बृहत्पाल के साथ भिड़ जा, भिड़ गए। अब आपस में कौन कौन लड़ रहा था? अर्जुन के साथ किसका युद्ध हो रहा था? भीष्म पितामह का। सात्यकी के साथ किसका युद्ध हो रहा था? कृतवर्मा जी का। और अभिमन्यु के साथ किसका युद्ध हो रहा था? बृहत्पाल का। यह आपस में लड़ने लग जाते हैं। भी भीमसेन दुर्योधन से जा भिड़ा और जो भीम होता है वह दुर्योधन से लड़ता है। युधिष्ठिर शल्य के साथ लड़ने लगे। युधिष्ठिर अपने मामा शल्य के साथ लड़ने लग जाते हैं युद्ध के मैदान में। धृष्टद्युम्न ने आचार्य द्रोण पर सारी शक्ति लगाकर हमला बोल दिया और इसी प्रकार प्रत्येक वीर युद्ध धर्म का पालन करता हुआ द्वंद्व करने लगा। अब जो धृष्टद्युम्न है वह आचार्य द्रोणाचार्य पर अपनी सारी शक्ति लगाकर उनसे लड़ने लग जाता है और इस प्रकार युद्ध शुरू होता है और सारे वीर जो है युद्ध नीति के नीति का पालन करते हुए युद्ध लड़ रहे होते हैं आपस में। भीष्म के नेतृत्व में कौरव वीरों ने दस दिन तक युद्ध किया। अब पितामह भीष्म के नेतृत्व में कौरव जो सेना है उन्होंने दस दिन तक युद्ध किया। दस दिन के बाद भीष्म आहत हुए और द्रोणाचार्य सेनापति नियुक्त हुए। दस दिन के बाद भीष्म जो है आहत हो जाते हैं, पीड़ित हो जाते हैं, हमला हो जाता है, वह घायल हो जाते हैं, तो वह सेनापति का पद छोड़ देते हैं और उनकी जगह कौरव की सेना का अब सेना नायक कौन होगा? वह आचार्य द्रोणाचार्य होंगे। द्रोणाचार्य की।
द्रोणाचार्य भी जब खेत रहे तो कर्ण को सेनापतित्व ग्रहण करना पड़ा। जब द्रोणाचार्य की मृत्यु हो जाती है युद्ध के क्षेत्र में तो कर्ण को अब सेनापति बना दिया गया। यानी अब जब कर्ण आ गया है सेनापति बनने के लिए कौरवों का, आइए जाने आगे क्या हुआ। सत्रहवें दिन की लड़ाई में कर्ण का भी स्वर्गवास हो गया। अब महाभारत का जो युद्ध है वह सत्रहवें दिन पहुँच जाता है। सत्रहवें दिन क्या होता है? सत्रहवें दिन जो होता है महाबली जो धनु, धनुर्धारी होता है कर्ण, उसका वध कर दिया जाता है। किसके द्वारा? अर्जुन के द्वारा। इसके बाद शल्य ने कौरवों का सेनापति बनकर सेना का संचालन किया। अब कर्ण के बाद शल्य जो है वह कौरवों के सेनापति बनते हैं और सेना के नायक बन जाते हैं। इस प्रकार महाभारत का युद्ध कुल 18 दिन तक चला। अब इस प्रकार जो है महाभारत का युद्ध जो है 18 दिन तक चलता है। तो दोस्तों, यह था पाठ कौरवों और पांडवों के सेनापति, जिसमें हमने जाना कि कौरवों की तरफ से शुरुआती दौर में सेनापति होते हैं भीष्म पितामह और पांडवों की तरफ से होते हैं धृष्टद्युम्न, जिस पर हमने जाना कि बलराम और जो रुक्मी है वह किसी भी पक्ष से नहीं लड़ रहे हैं। और हमने आगे जाना कि युद्ध शुरू होता है और युद्ध शुरू होने से पहले युधिष्ठिर जो है सभी बड़ों का आशीर्वाद लेते हैं, भीष्म पितामह का, कृपाचार्य का, गुरु द्रोणाचार्य का, अपने मामा शल्य का, और सभी को वंदन करते हैं। फिर हमने जाना कि आपस में युद्ध शुरू हो जाता है और सबसे पहले भीष्म पितामह आहत होते हैं, उनकी जगह पर गुरु द्रोणाचार्य सेनापति बन जाते हैं कौरवों की तरफ से। फिर गुरु द्रोणाचार्य की जब मृत्यु हो जाती है युद्ध भूमि में तो उनकी जगह कर्ण आ जाते हैं। जब सत्रहवें दिन कर्ण मर जाता है तो उनकी जगह पांडवों के मामा शल्य जो है वह कौरवों के सेनापति बन जाते हैं। और इस प्रकार जो है महाभारत का युद्ध अठारह दिन तक चलता है। तो दोस्तों, यह था पाठ कौरवों और पांडवों के सेनापति। अब आगे पाठों में जानेंगे कि किस प्रकार युद्ध युद्ध भूमि में पहले, दूसरे, तीसरे दिन युद्ध क्षेत्र में क्या होता है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।